दोस्तों 23 जनवरी को होने वाली यूपीटीईटी की परीक्षा के संदर्भ में पीएनपी के द्वारा 21 जनवरी को एक लेटेस्ट नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो पूरा नोटिफिकेशन आप एक बार ध्यान से देख लीजिएगा अगर आप यूपीटीईटी की परीक्षा में शामिल हो रहे हैं। सभी बिंदुओं को मैं यहाँ पर पढ़ देता हूँ आपके लिए और आप इसको ध्यान से सुन लीजिए। देखिए 23 जनवरी 2022 को दो पालियों में पुनः आयोजित होने वाली उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यूपीटीईटी 2021 में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थियों को परीक्षा में किसी प्रकार की कठिनाइयाँ उत्पन्न न हों, इसीलिए कार्यालय द्वारा पूर्व प्रकाशित विज्ञप्ति के क्रम में पुनः निर्देशित किया जाता है कि पहला पॉइंट, परीक्षा केंद्र पर प्रवेश पत्र के साथ अभ्यर्थी को अपने ऑनलाइन आवेदन में अंकित फोटोयुक्त पहचान पत्र की मूल प्रति के साथ निम्नलिखित में से किसी एक प्रमाण पत्र को साथ लेना अनिवार्य है। क्या? प्रशिक्षण योग्यता का मूल प्रमाण पत्र या किसी भी सेमेस्टर के निर्गत अंक पत्र की मूल प्रति और संबंधित प्रशिक्षण संस्था के प्राचार्य सक्षम अधिकारी द्वारा इंटरनेट से प्राप्त अंक पत्र की प्रमाणित प्रति। जिस अभ्यर्थी के पास वैध प्रवेश पत्र, फोटो पहचान पत्र की मूल प्रति और उल्लिखित प्रमाण पत्र नहीं होगा, उसे किसी भी स्थिति में परीक्षा केंद्र में प्रवेश की अनुमति प्रदान नहीं की जाएगी। वर्तमान में कोविड संक्रमण की रोकथाम के दृष्टिगत सभी परीक्षा केंद्रों के गेट परीक्षा अवधि से डेढ़ घंटे पहले खोल दिए जाएँगे और अभ्यर्थियों को परीक्षा कक्ष में प्रवेश दिया जाएगा, जिससे परीक्षा केंद्र पर सामूहिक भीड़ एकत्रित न हो और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए अभ्यर्थियों को परीक्षा कक्ष में प्रवेश करने में किसी प्रकार की कठिनाई का सामना न करना पड़े। तीसरा पॉइंट है, परीक्षा प्रारंभ होने के निर्धारित समय से 30 मिनट पूर्व के उपरांत अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र में किसी भी स्थिति में प्रवेश की अनुमति नहीं दी जाएगी। तो कोशिश करिए कि जब आपकी परीक्षा शुरू हो रही है तो उसके 30 मिनट पहले कम से कम आप अपना प्रवेश सुनिश्चित कर लें, ठीक है। तो आगे आधे घंटे पहले ही गेट बंद कर दिया जाएगा, तो आधे घंटे पहले तक ही प्रवेश आपको मिलेगा। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको ध्यान से समझिएगा। समस्त प्रतिभागियों को परिवहन निगम की बसों में निःशुल्क यात्रा की सुविधा यह 22 जनवरी से स्टार्ट हो जाएगी और 24 जनवरी तक मान्य रहेगी। सिटी बसों में निःशुल्क यात्रा की सुविधा 22 जनवरी से लेकर 23 जनवरी की रात्रि 12 बजे तक मान्य होगी। निःशुल्क यात्रा हेतु अभ्यर्थी ऑनलाइन डाउनलोड किए गए प्रवेश पत्र की कुल पाँच छः प्रतियां अपने पास सुरक्षित रखें। परीक्षा केंद्र पर समस्त अभ्यर्थियों द्वारा कोविड नियमों का पालन सुनिश्चित किया जाएगा। अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र पर मास्क पहन के आना एवं सैनिटाइजर का प्रयोग अनिवार्य है। अभ्यर्थी स्वेच्छानुसार सर्जिकल ग्लव्स का प्रयोग भी कर सकते हैं। कोविड नियमों का पालन सुनिश्चित न करने पर परीक्षा केंद्र पर प्रवेश की अनुमति नहीं दी जाएगी। अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र पर किसी भी प्रकार के पाठ्य सामग्री, कैलकुलेटर और इलेक्ट्रॉनिक उपकरण ले जाने की अनुमति नहीं है।
अभ्यर्थियों को यह भी निर्देशित किया जाता है कि वे परीक्षा हेतु निर्गत प्रवेश पत्र के साथ साथ परीक्षा कक्ष में दिए गए प्रश्न पुस्तिका ओएमआर उत्तर पत्रक पर अंकित महत्वपूर्ण निर्देशों का भलीभांति अध्ययन कर लें और दिए गए निर्देशों का पालन करना सुनिश्चित करें। परीक्षा के ओएमआर उत्तर पत्र की जांच इलेक्ट्रॉनिक संसाधन से की जाती है। अतः प्रश्न पुस्तिका ओएमआर पर दिए गए निर्देशों का पालन न करने पर ओएमआर का मूल्यांकन नहीं होगा, जिसका संपूर्ण उत्तरदायित्व अभ्यर्थी का होगा। अब मुख्य बात आपको बताता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, आप लोग बिल्कुल जल्दबाजी मत कीजिएगा। जब आपको ओएमआर सीट मिल जाएगी, उस पर जो एंट्रीज होती हैं उसको ध्यान से भरिएगा। जो यहाँ पर खाने होते हैं और उनको एक बार गिन लीजिएगा कि उचित खाने हैं या नहीं हैं। अगर कम ज़्यादा हैं तो इसके बारे में अपने कक्ष निरीक्षक से एक बार बात कर लीजिएगा। और जब भी कोई डाटा डालें तो पहले ज़रूर ये देखिए, देख लेना कि क्या पूछा जा रहा है। कहीं कहीं कभी कभी होता है ना कि रोल नंबर और कभी वहीं पर आप लिख देते हैं अपना डेट ऑफ बर्थ, तो पढ़ पढ़ के लिखिएगा सावधानी से। बेशक आपको औरों से दो मिनट ज़्यादा का समय लगेगा, लेकिन एंट्रीज गलत नहीं होंगी तो फिर आगे चल के आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अन्यथा की स्थिति में क्या होता है, परीक्षा दे के चले जाते हैं और रास्ते पर सोचते रहते हैं कि वो चीज़ भरी थी कि नहीं भरी थी, ये चीज़ हुआ था कि नहीं हुआ था। तो हर चीज़ को ध्यान से उसी समय कर लीजिएगा। ये नोटिफिकेशन अभी जारी हुआ है 21 जनवरी को, और ये नोटिफिकेशन आपको Telegram channel study with Gyan Prakash पर मिल जाएगा। ठीक है, तो वहाँ पर जाकर इसको एक बार फिर से डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा और इसे अपने दोस्तों के बीच शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी को ये इन्फॉर्मेशन मिल जाए। तो सभी को शुभकामनाएं। और आपके रिवीजन के लिए दो वीडियो जो अपलोड किए गए हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, देख लीजिएगा, कई सारे प्रश्न आपको मिल जाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।